महान बैज्ञानिक एलबर्ट आइंस्टाइन का यह कथन गांधी जी की महानता बताने के लिए पर्याप्त है कि आने वाली पीडियां बिश्वास नहीं करेंगी कि इस धर्ती पर गांधी जैसा कोई हाड मांस का सरीर रहा होगा नमस्कार ब्यसेस ऑनलाइन में आज कहानी भारत के राश्विता महात्मा गांधी की महात्मा गांधी का जन्म दो अक्टूबर 1879 को पूरबंदर गुजरात में हुआ था वे एक प्रसिद्ध वकील, राजनेता, सामाजिक कार्यकरता और लेखक थे जिन्होंने ब्रेटिस सासन के विरुद भारत के राश्वादी आंदोलन में महत्पून भूमिका निभाई अस्थापना की और इसके साथ नसलवादी सासन का सफलता पूर्वक मुकाबला किया सत्याग्रह के विचार के तहट सत्य की शक्ती और अहिंसा के साथ सत्य की खोज की आवशकता पर बल दिया गया विश्वभर में गांधी जैन्ती के अउसर पर दो अक्टूबर को अंतर प्राश्टिय अहिंसा दिवस कायोजन किया जाता है अहिंसा और अन्य गांधिवादी तरीकों के माध्यं से सामाजिक आर्थिक और राजनितिक परिवर्तन लाने के लिए प्रति वर्स गांधी-शान्ति-पुर्सकार प्रदान किया जाता है जब महात्मा गांधी-9 नौ जनवरी को प्रवासी भारतिय दिवस का आयोजन किया जाता है आईए बात करते हैं भारत में सत्याग्रह आंदोलन के बारे में तो महात्मा गांधी का मानना था कि अहिंसा का धर्म सभी भारतियों को एक जुट कर सकता है वर्स 1917 में उन्होंने किसानों को नील की खेती की दमनकारी प्रणाली के खिलाफ संघर्ष करने के लिए प्रवित करने हेतू बिहार के चंपारन की यात्रा की थी वर्स 1917 में उन्होंने गुजरात के खेडा जिले के किसानों का समर्थन करने हेतू एक सत्याग्रह का आयोजन किया फसल खराब होने और प्लेग की मारी से प्रवावित खेडा के किसान राजसों का भोगतान नहीं कर सके और राजसों वसूली में कुछ छूट देने की मांग कर रहे थे वर्स 1918 में कापास मील श्रमिकों के बीज सत्याग्रह आंदोलन हेतू वो अहमदा बात कहे वहीं 1921 में उन्होंने प्रस्तावित रॉलेट एक्ट के विरुद एक राष्ट व्यापी सत्याग्रह सुरू करने का फैसला किया इस अधनियम के तहट सरकार को राजनीतिक गत्विधियों को दबाने के लिए उच्छ सक्तियां और दो वर्स तक बिना किसी मुकदमे के राजनीतिक कैदियों को हिरासत में रखने की अनुमती दी गई थी वहीं 13 अप्रेल 1921 को कुख्यात जलिया वाला बाग की घटना हुई हिंसा को फैलते देख महत्मा गांधी ने आंदोलन 18 अप्रेल 1921 को बंद कर दिया अब बात करते हैं अस्रहयोग आंदोलन 1922 के बारे में अस्रहयोग आंदोलन शुरू करने की आवशक्ता के बारे में आस्वस्त किया दिसंबर 1922 में नाग गुर्मे कॉंग्रेस के अधिवेशन में अस्रहयोग कारिकरम को अंगिकार किया गया वहीं फरवरी 1922 में चौरी चौरा कांड के बाद महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन को वापस लेने का फैसला किया फिर बात करते हैं नमक कानून के बारे में तो वर्ष 1930 में गांधी जी ने घोषना की कि वे नमक कानून को तोड़ने के लिए एक मार्च का निर्थित्ट करेंगे उन्होंने साबर मती आसरम से गुजरात के तठीय सहर दांडी तक मार्च किया जहां उन्होंने समुद्र के किनारे पाए जाने वाले प्राकिर्तिक नमक को इकठा करके और नमक पैदा करने के लिए समुद्र के पानी को उबाल कर सरकारी कानून तोड़ा यह घटना सविने अवग्या अंदोलन की सुरुवात को चिन्हित करती है आईए बात करते हैं सविने अवग्या अंदोलन के बारे में तो वर्ष 1931 में गांधी जी ने एक संघर्ष विराम यानी गांधी एर्विन संधी को सुईकार किया और सविने अवग्या को समाप्त कर दिया तथा भारतिय राष्ट्य कॉंग्रेस के एक मात्र प्रतनेधी के रूप में लंदन में दूसरे गोल में समेलन में हिस्सा लेने के लिए श्रहमत हो गए लंदन से लोटने के बाद महात्मा गांधी ने सविने अवग्या अंदोलन को फिर से शुरू कर दिया एक वर्ष से अधिक समय तक यह आंदोलन जारी रहा किन्तु वर्ष 1934 तक इसने अपनी सक्ती खो दी वहीं बात करें भारत छोड़ो अंदोलन के बारे में तो दितिय विश्युद 1949-1945 के प्रकोप के साथ भारत में राष्टवादी संगर्ष अपने अंति महतपूर चरण में प्रवेश कर गया क्रिप्स मिशन 1942 के बिफलता भारतियों को सत्ता हस्तांतरित करने सम्मंधी ब्रिटिस अनिच्छा और उच ब्रिटिस अधिकारियों द्वारा हिंदू ये मुसल्मानों के बीच कलह को बढ़ावा देने वाली रूडवादी यों सामपरदाइक ताक्तों को दिये गए प् भारत छोड़ो आंदोलन के रूप में जाना गया वहीं बात करें गांधी जी के सामाजिक कारे के बारे में तो उन्होंने तथा कथित अच्छूतों के उत्थान के लिए महत्पून कार किया और अच्छूतों को एक नया नाम दिया हरी जन जिसका अर्थ है इस्वर की संता वहीं सितंबर 1932 में बी आरंबेटकर ने महात्मा गांधी के सांथ पूना समझोते पर बात चीत की आत निर्भरता का उनका प्रतीक चर्खा भारतिय सुतंता अंदोलन का एक लोग प्रियचिन बन गया था उन्होंने लोगों को सांथ करने और हिंदू मुस्लिम दंगों को रोकने में महत्मूर भूमिका निभाई क्योंकि देश के विभाजन से पहले तथा उसके दोरान दोनों समुदाय के बीच तनाव काफी बढ़ गया था वर्ष 142 में उन्होंने महराश के वर्धा में हिंदूस्तानी प्रचार सभा की अस्थापना की इस संगठन का उद्देश हिंदी और उर्दू के बीच एक संपर्क भासा हिंदूस्तानी को बढ़ावा देना था वहीं बात करें इनके पुस्तकों के बारे में तो इनकी पुस्तके हैं हिंदूस्वराज सत्थ के साथ मेरे प्रियोक यानी इनकी आत्म का था गांधी जी को 30 जनवरी 1941 को नाथु राम गोट से ने गोली मार कर उनकी हत्या कर दी और तभी से 30 जनवरी को देश भर में सहीत दिवस के रूप में मनाया जाता है कर दो है